जय हिंद साथियों, सबसे पहले स्वागत है आप सभी को इस नए वीडियो पे। इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी बता रहा हूँ, जानकारी मिथिला विश्वविद्यालय के तमाम कैंडिडेट के लिए है, जो यह कह रहे हैं कि पचहत्तर परसेंट क्लास करना ज़रूरी है या नहीं है, क्योंकि आप देख रहे होंगे कि तमाम तरह के पेपरों में या विश्वविद्यालय द्वारा नोटिस जारी किया जाता है या कॉलेज द्वारा नोटिस जारी किया जाता है, तो उन सभी में यही चीज़ इंक्लूड रहता है कि पचहत्तर परसेंट अगर हाजिरी नहीं रहता है तो उनका जो फॉर्म भरने की प्रक्रिया है वो स्थगित कर दिया जाएगा या उनका नामांकन जो है वो रद्द कर दिया जाएगा। तो इस तरह की समस्याएँ देखने को मिलता है। तो क्या यह सत्य में सही में क्लास करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या इसकी खासियतें हैं और या क्या उसकी जो है कमजोरियाँ हैं, क्लास में अगर सभी स्टूडेंट जाते हैं तो क्या हो सकता है, वो मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके जरूर रखिएगा। सबसे पहले देखिए, जो आप पेपरों में देख रहे हैं या जो विश्वविद्यालय के द्वारा जा, जारी सूचना में देख रहे हैं या कॉलेज के द्वारा जारी सूचना में देख रहे हैं, तो सभी जगह यही बताया जा रहा है और गवर्नर साहब के आदेश का भी सब पालन कर रहे हैं, चाहे वो विश्वविद्यालय हो या यूनिवर्सिटी हो। और इस सबों में जो है ना के के पाठक जी थोड़ा एक्टिव है, और चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो, कंसल्टेंट कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो, ठीक है, सभी में जो है ना सख्ती बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो जितना जितना अच्छा होगा आप लोग अपने क्लास को करें, अटेंड करें और जो भी सिखाया जा रहा है वो सीखें। अब इसकी कमियां क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए, चाहे आप कोई भी कॉलेज हो, ठीक है, मिथिला विश्वविद्यालय के अंतर्गत जितने भी कॉलेज हैं उस सब में क्या है कि उसमें एलेवेंथ चलता है, ट्वेल्थ चलता है, उसके बाद जो है ग्रेजुएशन के part one, part two, part three या सेमेस्टर वन, सेमेस्टर टू, अब यह सब चलने लगेगा। तो उन सबों में जो है ना, जितना वो कोर्स जो पढ़ा रहे हैं या करा रहे हैं उतना उनके पास सीट नहीं है, ठीक है। उनके पास, चाहे वो कॉलेज के बारे में बात कर ले, सरकारी हो, कंसिस्टेंट हो या प्राइवेट हो, उनके पास उतना सीट नहीं है। अगर आ, ये आदेश लाया है कि सभी को क्लास जो है करना ज़रूरी है, पचहत्तर परसेंट Attendance ज़रूरी है, तो बताइए आप ही, आप कुछ कॉलेजों में देख रहे होंगे, चाहे आर के कॉलेज मधुबनी का सिस्टम आया, एम एल मारवाड़ी कॉलेज का सिस्टम जो है न्यूज आया कि उसमें जो है बैठने की जगह नहीं है। मारवाड़ी कॉलेज में ऐसा स्थिति बन गया कि पेड़ पर चढ़ चढ़ के कैंडिडेट जो है वो पढ़ाई कर रहे हैं। तो ये क्या पढ़ाई वाला सिस्टम है? अगर एक रेगुलर मात्रा में अगर पचहत्तर परसेंट ही अपने कॉलेज का जो है फिफ्टी परसेंट ही स्टूडेंट अगर उस कॉलेज में जाने लगे ना, तो उनके पास बैठने की जगह नहीं रहेगा, ठीक है। और पूरा गैदरिंग के साथ साथ क्लास कहाँ कराएंगे, क्योंकि उतना रूम नहीं है, और बैठेंगे कहाँ, सबसे पहली बात है कि बैठेंगे कहाँ, तो वो भी नहीं है। तो इस सब पर जो है गवर्नर साहब को सोचना चाहिए। और अगर फैसिलिटी नहीं है तो पहले आप फैसिलिटी को अवेलेबल कराइए, उसके बाद कैंडिडेट को बुलाइए। क्योंकि स्टूडेंट रिव्यू देते हैं कि ऐसे ऐसे है, मास्टर को कुछ नहीं आता है और बुला लिया है। कोई कहता है अटेंडेंस नहीं बनाता है, तो कोई कहता है कि बैठने के लिए जगह नहीं है, कोई कहता है हम पेड़ पर बैठ रहे हैं, कोई कहता है कि हम अभी बारिश का मौसम है तो बारिश में घूमने के लिए चले जाते हैं, अर्थात बारिश में डूब करके जाना पड़ता है। तो हाल ही में आप लोगों को न्यूज आया होगा सीएम साइंस कॉलेज का, देखते हैं ना कितना डूब करके कैंडिडेट पढ़ने के लिए जाते थे। तो ये सब जो है सही करना चाहिए पहले, उसके बाद क्लास लेना चाहिए, तब अच्छा रहेगा, ठीक है। और सबसे पहले खासियत ये है, देखिए जो part one, part two, part three के होंगे कैंडिडेट, जो आ, पुराने वाले सेशन के होंगे जिनका ऑनर्स और सब्सिडी बेस चलता था, तो उनके लिए तो उतना दिक्कत नहीं है, क्योंकि उनको आ, उनके जो पढ़े हुए आ, भाई या बहन या सगे संबंधी होंगे या दोस्त होंगे, तो वो जो है वो उनको सिलेबस के बारे में जानकारी दे देंगे। लेकिन न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत जो है अभी शुरू की गई है और इसके बारे में अच्छी तरह से तो कॉलेज को भी पता नहीं है, लेकिन कॉलेज के जो शिक्षक सब है उनको भी ट्रेंड किया जा रहा है इस चीज़ के बारे में। तो बहुत ऐसे शिक्षक हैं जिनको न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में पता नहीं है, उनका सिलेबस क्या है उसके बारे में पता नहीं है, तो उस सब पर थोड़ा अभी ध्यान दिलाना चाहिए, ठीक है। और ये सब अगर हो जाए तब अच्छा रहेगा, और नहीं होता है तो बिना मतलब के स्टूडेंट को बुलाने में भी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि बहुत दूर दूर से कैंडिडेट आते हैं। एक बात, जो कैंडिडेट यह कह रहे थे कि सर हम कॉलेज ट्रांसफ़र कर सकते हैं या यूनिवर्सिटी ट्रांसफ़र कर सकते हैं या नहीं, देखिए भाई न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत ये भी जो है ना सुविधा दी गई है, लेकिन अभी किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में इस तरह के नियम जो है वो लागू नहीं किया गया है। और आप लोग कहिए कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू हो गया तो वो नियम क्यों नहीं लागू हुआ, मैं स्पष्ट बताता हूँ। अभी आ, मैंने डिप्टी कंट्रोलर से आपसे बात की है तो कहा कि ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी में लिखा हुआ है, लेकिन उस तरह के जो फार्मा है वो तैयार नहीं किया गया है ताकि स्टूडेंट को आ, जो है ट्रांसफ़र स्टूडेंट करा सके अपने इस कॉलेज से दूसरे कॉलेज में या इस यूनिवर्सिटी से दूसरे यूनिवर्सिटी में। तो वो सब अभी जो फार्मा है वो तैयार नहीं हुआ है, इसीलिए थोड़ा दिन आप लोगों को दिक्कत करना पड़ेगा, तो आप दिक्कत कर लीजिएगा। और हो सके तो सप्ताह में दो दिन तीन दिन आप क्लास जाने का ज़रूरत करिएगा। अगर जगह रहे या कल कॉलेज के जो टीचर है वो कहेंगे आने के लिए तो आप लोगों को आ जाना है, नहीं कहेंगे तो अपने घर में रहना है, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को जानकारी समझ में आ चुका है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।